आगे बढ़ते हैं, अब जरा बात कर लेते हैं चीन की अर्थव्यवस्था में कमजोरी और रियल एस्टेट सेक्टर में जोखिम का हवाला देते हुए रेटिंग एजेंसी मूडीज ने चीन की रेटिंग पर अपने आउटलुक को स्टेबल से घटा करके निगेटिव कर दिया है। मूडीज ने कहा है कि चीन की अर्थव्यवस्था 2024 और 2025 में चार फीसद की सालाना गति से बढ़ने की उम्मीद है। वहीं 2026 से 2030 तक चीन की सालाना आर्थिक वृद्धि धीमी होकर औसतन तीन दशमलव आठ फीसदी रहने का अनुमान है। सर, ये जो डाउनग्रेड करने के बाद क्या कुछ बातें रही जिसकी वजह से डाउनग्रेड किया गया?
मूडी का ये आउटलुक चेंज काफ़ी सनसनीखेज रहा और चीन के चीन में इसकी काफ़ी प्रतिक्रिया हुई। यहाँ तक कि चीन के विशेषज्ञों ने चीन की सरकार की तरफ से मूडी की इस रिपोर्ट को पक्षपातपूर्ण और बायस कहा गया। और ये आमतौर पर ऐसा होता है, रेटिंग एजेंसियां जब भी किसी देश के आउटलुक को डाउनग्रेड करती हैं तो वहाँ की सरकारें इस तरह से रिएक्ट करती हैं। पर चीन की अर्थव्यवस्था में कुछ वास्तविक रूप से गंभीर समस्याएं हैं जो हमें बनती दिखाई दे रही हैं। मूडीज़ ने दो महत्वपूर्ण बातें कही हैं। मूडीज़ ने ये कहा है कि चीन की सरकार ने जो अपनी लोकल अथॉरिटीज़ को फंड्स दिए हैं और उनके पास जो कर्ज हैं और वो जो कर्ज उन्होंने आगे रियल एस्टेट सेक्टर को दे रखे हैं, इन्होंने मिलकर एक बड़ा चुनौतीपूर्ण माहौल बना दिया है और इसलिए चीन की अर्थव्यवस्था में अब एक संकट बनता दिखाई दे रहा है। जो आंकड़ा है वो आंकड़ा इसलिए ज़्यादा चौंकाने वाला है विपुल, क्योंकि चार परसेंट की चीन की जीडीपी ग्रोथ रेट बेहद कम है। दुनिया की मांग के हिसाब से, दुनिया की ज़रूरतों के हिसाब से भी बहुत कम है। मूडीज़ का कहना है 2024 और 2025 दोनों सालों में चार परसेंट की ग्रोथ रेट रहेगी, यानी ये पिछले 20 सालों में चीन की सबसे कमज़ोर आर्थिक विकास दर होने वाली है। और ऐसी स्थिति के बाद पूरी दुनिया की आर्थिक विकास दर में तेज कमी आएगी, क्योंकि चीन के पास बड़ी क्षमताएं हैं। चीन दुनिया के बाजारों का सबसे बड़ा निर्यातक है और सबसे बड़ा आयातक भी है, इसलिए इससे ग्लोबल ग्रोथ को लेकर, अंतर्राष्ट्रीय ग्रोथ को लेकर भी अनुमानों में बदलाव होगा और इसका असर हमें शेयर बाजार के सेंटिमेंट पर भी दिखाई देगा।
बिल्कुल। और सर, चीन की अर्थव्यवस्था को लेकर के भविष्य की स्थिति आपको कैसी दिखाई दे और इसका असर जैसा अभी आपने इंडिकेट किया किस तरीके से विश्व की अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा?
चीन की अर्थव्यवस्था में वास्तविक तौर पर हो क्या रहा है, इसके अंदर चल क्या रहा है और चीन ने पिछले एक साल के भीतर क्या-क्या गंवा दिया है दुनिया में, कौन-कौन से स्तर गंवा दिए हैं। वास्तविकता ये कि पिछले एक साल में कोविड के बाद दुनिया में जितनी ग्रोथ आई उसमें चीन का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं दिखाई दिया। विस्तार से जानने के लिए इस बार के इकोनॉमिकम को जरूर देखिएगा, क्योंकि हम आपको वहां विस्तार से बताएंगे कि चीन क्यों दुनिया की अब सबसे बड़ी बेचैनी बन चुका है अपनी आर्थिक विकास दर को लेकर और समस्या कहां से शुरू होती है, चीन में डिफॉल्ट का खतरा कहाँ है और चीन एक अनोखा देश है जहां केवल कंपनियां ही नहीं राज्य सरकारें भी डिफॉल्ट की तरफ बढ़ रही हैं। चीन के भीतर क्या हो रहा है विस्तार से हम इस बार के इकोनॉमिका में बताएंगे, लेकिन फिलहाल जो स्थिति है उसमें ये लग रहा है कि अगर चीन के इस डाउनग्रेड के बाद शेयर बाजारों में अफरा तफरी मचती जिसकी संभावना है, तो इमर्जिंग मार्केट में विदेशी निवेशकों के जो इमर्जिंग मार्केट से उनमें विदेशी निवेशकों के निवेश के तौर तरीकों में बदलाव होगा। चीन से निवेशकों की एक खेप पहले ही उड़कर जापान जा रही है, लेकिन अब चीन के इस लॉन्ग टर्म आउटलुक को सामने आने के बाद कि केवल चार परसेंट की ग्रोथ रहेगी दो साल में, विदेशी निवेशक अपने तौर तरीके में, अपने निवेश के तरीके में बदलाव करेंगे। क्योंकि अभी फिलहाल ब्याज दरें ऊंची हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेहतर रिटर्न मिल रहा है बॉन्ड मार्केट में, तो चीन से निवेश का एग्जिट शुरू हो सकता है, जो चीन की समस्याएं और ज़्यादा बढ़ाएगा।
तो चीन की समस्याएं और बढ़ सकती हैं और इसका असर दुनिया भर के बाजारों में और निश्चित रूप से भारतीय शेयर बाजार भी इससे अछूते नहीं रहेंगे।